दोस्तो आईपियल शुरू होने में अब कुछ ज़्यादा वक्त नहीं हुआ है लेकिन फिर भी दूसरे ही मैच में आईपियल की फास्टेस 50 का रेकॉर्ड टूड गया है जी हाँ आईपियल की फास्टेस 50 का रेकॉर्ड अब केल राहूल के नाम पे है जिनोंने दिल्ली डेविल्स के खिलाब सिर्फ 14 गेंदों में 50 करने का रेकॉर्ड किया है इतना नहीं इतना ही नहीं दोस्तो उन्होंने जब उनका स्कोर 52 रन था उसमें से सिर्फ 51 रन उनके थ और वो 16 गेंदों में 51 रन बनाकर आउट है तब उनका स्ट्राइक रेट 318 रन था जी हाँ दोस्तों 318 रन पंजाब ने केल रहूल को साड़े 11 करोड रुपे दे कर लिया था ओक्षन के दर्मियान और उनके पैसे अभी ही वसुल करवा दिया ऐसा लगता लग रहा है इसस पारेज के खिलाब कोलकत्ता 2014 में बनाय था सुनिल नरीन ने 15 गेंदों में 2017 में 50 का रेकॉर्ड बनाय था और जबकि सूरेश रहना ने 16 गेंदों में 50 का रेकॉर्ड 2014 में बनाय था आप सब को यह वीडियो पसंद आये तो लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूले थैंक य झाल झाल झाल